Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो चलिए आज का vlog स्टार्ट करते हैं। तो आज है संडे और ये है दोपहर का समय। हमने कढ़ाई में ऑयल ऐड किया है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, जब उस स्मोकी हो जाएगा, तब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। और जीरा जब चटक जाएगा तब हम इसमें बारीक कटी हरी मिर्च ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और मिर्च को हल्का सा फ्राई कर लेंगे एक दो मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें कद्दूकस की हुई अदरक ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच और उसे भी हल्का सा भून लेंगे। और इसमें हमने दो चुटकी हींग भी ऐड की है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज के आलू जिसे हमने गोल गोल कट कर लिया है ऐड कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा भुनना नहीं है, बस दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लेंगे। और इसके बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे मटर। हमने लगभग यहाँ पे हाफ़ के जी मटर ली है। मीठी मटर है काफ़ी, तो काफ़ी टेस्टी बनी थी ये सब्ज़ी। और इसमें हमने एक बड़ा चम्मच मसाला ऐड किया है, गरम मसाला और धनिया पाउडर मिक्स है। और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। एक छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर भी ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर सब्ज़ी को अच्छे से कुक हो जाने देंगे जब तक कि हमारा आलू सॉफ्ट नहीं हो जाता, क्योंकि मटर काफ़ी मीठी है और ये सब्ज़ी ना ताज़ी मटर आती है तभी काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी मीठी मटर होती है आलू मटर की सूखी सब्ज़ी। ये सब्ज़ी अक्सर मेरे मायके में बनती है। हमने कहा था ना उस दिन आपको बताया था कि हम लोग के आलू मटर की घुघरी नहीं बनती है, तो यही सब्ज़ी बनती है, मसाला वसाला उसमें ऐड होता है और काफ़ी टेस्टी लगती है जब मटर मीठे होते हैं तभी, क्योंकि मटर मीठे होते हैं तो काफ़ी जल्दी कुक हो जाते हैं, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं और मिठास बहुत अच्छी होती है। जब तक कि हमारी सब्ज़ी हो रही थी तब तक हमने आटा भी लगा लिया है और अब हम ओपन करके इसे देख लेंगे। अभी थोड़ी सी कसर बाकी है, आलू अभी थोड़े से कुक नहीं हुए हैं, तभी हमने टमाटर ऐड कर दिया है। सब्जियों को हटाकर बीच में टमाटर ऐड कर दिया और उस और टमाटर को सब्जियों से ढक दिया है और लो फ्लेम पे ही हम इसे कुक होने देंगे। तब तक जो जो टमाटर का जूस है उसी से हमारी सब्ज़ी भी कुक हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। और जब भी हम लोग ट्रेन वगैरह में जाते हैं ना तो यही सब्ज़ी, ठंडी का दिन है तो यही सब्ज़ी हम लोग लेके जाते हैं, अच्छी लगती है। पूड़ी के साथ खासकर ये सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी लगती है। और अभी भी आलू थोड़े से कसर रह गई थी, आलू थोड़ा सा गला नहीं था तो हमने एक बार फिर से इसे ढक दिया है और अब ये हमारा आलू अच्छे से गल गया है और इसके ऊपर हम धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और हमारी सिंपल सी बिना प्याज लहसुन की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो ये मेरी मायके की स्पेशल सब्ज़ी है। आ, मेरे मायके में ना प्याज लहसुन का यूज नहीं होता है, आपको हमने कई बार बताया है। तो ऐसी सब्जियां बनती हैं और काफ़ी टेस्टी लगती हैं। और हम भी यहाँ पे जब भी नॉर्मल कुछ बनाते हैं ना, मतलब सब्ज़ी वगैरह, हर सब्ज़ी में हम प्याज लहसुन यूज नहीं करते हैं। कुछ सब्जियां हम बिना प्याज लहसुन की ही बनाते हैं।
तो हमारी सब्ज़ी बन गई है। अब हम फटाफट से पूड़ी बना लेंगे। हमने हमने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और हम फटाफट से पूड़ी बेल कर रख लेंगे। और हमने गाय के लिए बना ली है, अग्नि के लिए पूड़ी बना ली है और हम फटाफट से बेल के रख लेंगे, क्योंकि जब आप अकेले पूड़ी बना रहे हो ना तो फिर दिक्कत होती है, बेलो भी और फिर उतारो भी तो दिक्कत होती है। एक साथ कुछ पूड़ियाँ बेल के रख लें, उसके बाद फटाफट से उतार लें। तो हमने ये गाय और अग्नि की पूड़ी जो होती है वो ऐड कर दी है ऑयल में और फटाफट से हमारी पूड़ी बन जाएगी और ये हो जाएगा हमारा दोपहर का खाना। बहुत काफ़ी टेस्टी थी ये आलू मटर की सब्ज़ी। और उसके बाद फिर ये इवनिंग का टाइम है जब हम डिनर की तैयारी कर रहे हैं। आज हमने जो टी टाइम स्नैक वगैरह आपके साथ शेयर नहीं किया है, नॉर्मल ही था। और ये बस हमने आलू धो के रख दिए थे। आजकल मिट्टी वाले आलू आ रहे हैं ना, काफ़ी मिट्टी होती है उसमें। नए आलू जो आते हैं उसमें काफ़ी मिट्टी होती है, तो हमने धुल के रख दिया था। और उसके बाद हम इसे बीच में से कट कर लेंगे। काफ़ी बड़े बड़े आलू हैं, कुक होने में टाइम लगेगा, तो हमने ये आलू बॉयल करने के लिए रख दिया है। जब तक कि हमारा आलू बॉयल हो रहा है तब तक हम चटनी बना लेंगे। तो ये है हरी धनिया, बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती, अदरक और हरी मिर्च। उसके बाद हमने ये एक बड़ा नींबू ले लिया है जिसको भी हम इसमें स्क्विच कर देंगे। तो धनिया मिर्च अदरक नींबू की हमारी चटनी बन रही है। बस इसमें नमक और पानी ऐड करेंगे और उसके बाद फिर हम इसे पीस लेंगे और हमारी चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। एक्चुअली आज हम बना रहे हैं आलू चप, रोटी और चटनी। मतलब शाम को भी रोटी ही है, लेकिन इस समय कोई सब्जी हम नहीं बना रहे हैं और आलू चप और चटनी और रोटी बना रहे हैं। ये आलू चप जो है ना आप व्रत में भी बना सकते हैं, इसमें कोई सिंघाड़े का आटा, कूटू का आटा कुछ भी ऐड नहीं होगा और ना ही हम कुछ अरारोट वगैरह ऐड करेंगे। सिंपल सिर्फ आलू की का जो ये आलू चप बनेगा। ये हमारे यहाँ आज मायके स्पेशल पूरा खाना है। ये मायके में हमारे यहाँ ना व्रत वगैरह में ये आलू चप बनाया जाता है, बिना मतलब किसी चीज़ के, ना तो इसमें सिंघाड़े का आटा डाला जाता है ना कुछ भी, और काफ़ी टेस्टी लगता है ये आलू चप। तो हमने एक बार बना के हस्बैंड को खिलाया था, उनको काफ़ी पसंद आया। और ये कुछ उनके जो बोलते हैं ना पसंदीदा जो भोजन होता है उसमें से है ये, इनका उनको इनका फेवरेट खाना है कि आलू चप और रोटी। और ये चटनी हम बना देते हैं धनिया मिर्च अदरक नींबू की। और ये चटनी हमेशा अक्सर मेरे पास ये बनाकर हम रखते ही हैं, अच्छी लगती है, किसी भी चीज़ के साथ चल जाती है चटनी, ग्रीन चटनी। तो बस हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है। हमने आलू बॉयल करने को चढ़ाई दिया है। आलू हमारा बॉयल ही हो रहा था और हमने चटनी बनाई ही दी है है तो अब हम आटा भी लगा लेंगे, क्योंकि जब तक आलू बॉयल नहीं होगा तब तक हम आलू चप नहीं तैयार कर सकते। तो मेरे पास टाइम था तो हमने फटाफट से आटा भी लगा लिया है। बस हम इसे मिक्स करके ना, जब आपके पास टाइम हो तो अगर आप सॉफ्ट आटा लगाना चाहते हो तो बस मिक्स करके इसी तरह रख दो।
थोड़ा सा पानी ऊपर से और डाल के कर दिया है और ऐड करके हम इसे इसी तरह रख देंगे और इसे बाद में सॉफ्ट करेंगे। जल्दी भी सॉफ्ट हो जाता है जब आटा जो है ना अच्छे से फूल जाता है तो काफ़ी अच्छे से हो जाता है। अब हम आलू को छील लेंगे और छीलने के बाद ये देखिए गरम गरम आलू ही ना, आप ये एक फोक ले लें, ये एक ट्रिक है, किचन ट्रिक, फोक लिया है हमने और उसी से फटाफट से आलू सारे के सारे बहुत अच्छे से मैश हो जाते हैं। एक एक आलू पे आप तीन चार बार इस तरह से आप इसे प्रेस कर दो ना फोक से, तो काफ़ी अच्छा मैश हो जाता है गरम गरम में और काफ़ी मतलब बहुत जल्दी, अब कितने भी आलू हों बहुत जल्दी मैश हो जाते हैं। हमने आलू को छील के और मैश करके तैयार कर लिया है। अब हम आटे को भी अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। जितनी देर में हमने उसे छीला है और सॉफ्ट छीला है और मैश किया है आलू को, तब तक हमारे, हमारा आटा भी अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे दो मिनट के लिए अच्छे से मल लेंगे और हमारा बिल्कुल सॉफ्ट सा जो आटा है वो लगकर तैयार हो जाएगा। तो अगर आपका सॉफ्ट आटा नहीं लगता है, रोटियां सॉफ्ट नहीं बनती हैं, तो एक बार इस तरह से आटे को सॉफ्ट करके देखें, इस तरह से आटे को लगाकर देखें, बहुत ही सॉफ्ट आटा बनकर तैयार होगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है ना, हमने कुछ भी मतलब बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है ये आटा। और आलू चप हम एकदम लास्ट में बनाएंगे क्योंकि गरम-गरम आलू चप ही अच्छा लगता है। हमने सारी रोटियां बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम आलू चप के लिए आलू तैयार कर लेंगे। जब तक हमने रोटियां बनाई तब तक हमारा आलू भी ठंडा हो गया था, हमने मैश कर ही लिया था। अब हम एक बाउल में आलू को मैश किए हुए आलू को ऐड कर देंगे। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा आलू हम ध्रुव के लिए निकाल देंगे क्योंकि अब हम इसमें खाली हरी मिर्च ऐड करना बाकी रह गया, इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने बस नमक और धनिया की पत्ती ऐड की है। व्रत में हम लोग के यहाँ फ़िलहाल हरी धनिया की पत्ती भी ऐड नहीं की जाती है हमने। और अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसमें हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा ही अच्छी लगती है, वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले सकते हैं। तो व्रत में अगर आप इसे बना रहे हैं, हरी धनिया की पत्ती अगर आप खाते हैं व्रत में, फ़िलहाल हम लोग के यहाँ हरी धनिया की पत्ती भी नहीं खाई जाती है व्रत में, तो हम हरे व्रत में अगर ये आलू चप बनाते हैं तो हरी धनिया की पत्ती भी ऐड नहीं करते हैं, सिर्फ नमक, वो भी नमक कौन सा, व्रत वाला सेंधा नमक जो आता है वो, और हरी मिर्च होती है। और इस समय हमको फ़िलहाल व्रत में तो यूज करना नहीं था, इसलिए हरी धनिया की पत्ती हमने ऐड की है। बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये जब हमने हम खाली इस रेसिपी शेयर करते थे ना, तो ये आलू चप हमने शेयर किया था, तो मतलब एक व्यूवर थे, उनका ये कहना था कि उन्होंने जब आलू चप बनाए तो ये फट जा रहे थे। देखिए हमने इसमें अरारोट वगैरह तो कुछ ऐड किया नहीं है। तो आप फ्लेम को, इसका देखिए, इसका सबसे बड़ी चीज़ है कि आप फ्लेम को हमेशा हाई रखें। दूसरी चीज़, जब तक कि एक तरफ से आपको हल्का मतलब लाल नहीं दिख रहा हो, देखिए लाल दिख रहा है ना, तब तक आप इसे टच भी ना करें, नहीं तो आपका आलू चप जो है वो बिखर जाएगा। क्योंकि आपने ना तो इसमें अरारोट ऐड किया है और ना ही आ, कोई भी मतलब सिंगाड़े का आटा वगैरह कुछ भी ऐड नहीं है, तो आपका ये थोड़ा थोड़ा सा तो देखिए बिखरता है, देखिए हल्का हल्का सा बिखरा लग रहा होगा, लेकिन आपका एकदम से उन्होंने कहा मेरा एकदम ख़राब हो गया था आलू चप, तो ऐसा नहीं होगा। आप हाई फ्लेम रखिए, इसको लो फ्लेम मत कीजिएगा। अगर आप लो फ्लेम करेंगे तो ये काफ़ी जो ऑयल होता है वो पी लेता है और आपका आलू चप ख़राब लगने लगता है, ऑयली ऑयली सा लगने लगता है। हाई फ्लेम पे, क्योंकि आलू तो बॉयल ऑलरेडी है तो ज़्यादा कुक करना नहीं है, तो आप हाई फ्लेम पर इसे कुक करें और, और इसे तब तक टच ना करें जब तक कि एक तरफ से लाल नहीं हो जाता। जब लाल हो जाएगा तो आप उसे पलट दें और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लें। और बस अब हम फटाफट से सर्व कर देंगे। तो ये मेरा आलू चप, रोटी और चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये मेरा डिनर था आज का। और आज का मेरा एक छोटा सा फूड vlog कैसा लगा आपको, रेसिपीज विथ vlog कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।